बिहार के सियासत में दो युवा नेता एक साथ नीतीश कुमार और बीजेपी के खिलाफ मोर्चा खोलेंगे। देखिए, Tejashwi Yadav और Osama Sahab की जोड़ी जो है वह इस बार के जो चार सीटों पर बिहार विधानसभा में उपचुनाव है उसमें तेजस्वी और ओसामा का जोड़ी जो है वह देखने को मिल सकता है। देखिए, आपको मालूम है कि बीते दिन Osama Sahab राजधानी पटना के टेन सर्कुलर रोड राबड़ी आवास पर लालू प्रसाद यादव के उपस्थिति में उन्होंने आरजेडी ज्वाइन किया। देखिए, साथ में हेना साहब भी वहां पे थी। तो कहीं ना कहीं एक बार फिर से लालू परिवार से और दिवंगत मोहम्मद शहाबुद्दीन के परिवार की जो दोस्ती थी, जो शहाबुद्दीन के वक्त लालू और शहाबुद्दीन के बीच जो दोस्ती हुआ करता था, वह एक बार फिर से दोनों परिवार के बीच हो गया है। अब चर्चा है बिहार के सियासत में कि आखिर Osama Sahab और तेजस्वी एक साथ कब दिखाई देंगे, कब प्रचार प्रसार के लिए बाहर जाएंगे। तो देखिए, आपको बता दें, झारखंड में भी विधानसभा का चुनाव है और Tejashwi Yadav को सात सीट महागठबंधन के तरफ से आरजेडी को दिया गया है। तेजस्वी झारखंड दौरे पर थे, लेकिन अब Tejashwi Yadav पटना आ चुके हैं और बिहार के जो चार सीटों पर उपचुनाव है वह चारों सीटों पर Tejashwi Yadav तैयारी करने में जुट गए हैं। अब Osama Sahab को साथ लेकर तेजस्वी इसलिए जाएंगे क्योंकि देखिए, जो माइनॉरिटी वोटर हैं यानी कि मुस्लिम वोटर, वह कहीं ना कहीं आरजेडी से दूर जा रहे थे। आरजेडी इस बात को समझ गई। Osama Sahab, हेना साहब को आरजेडी में ज्वाइन कराया गया ताकि जो मुस्लिम वोटर हैं वह एक बार फिर से आरजेडी के साथ आए। क्योंकि देखिए, इस बार भी उपचुनाव में देखा जा रहा था कि जो मुस्लिम वोटर हैं उसमें कहीं ना कहीं प्रशांत किशोर की पार्टी यानी कि जनसुराज और एनडीए सेंधमारी कर रही थी। तो लालू प्रसाद यादव जो राजनीति के धुरंधर हैं वह इस बात को समझ गए और 2024 में जो नुकसान हेना साहब के साथ ना रहने से हुआ था उसको भरपाई करने के लिए अब आरजेडी में ज्वाइन कराया गया दिवंगत शहाबुद्दीन के परिवार को। अब देखिए, Osama Sahab जैसे ही आरजेडी में आ गए हैं, अब जो मुस्लिम वोटर हैं वह कहीं ना कहीं आरजेडी में फिर से जुड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। क्योंकि देखिए, आपको मालूम है कि आरजेडी जो है मुख्य रूप से कहा जाता है कि मुस्लिम और यादव की पार्टी है, एमआई समीकरण की बात करती थी। तो Tejashwi Yadav इस चीज को फिर से जो उनका रीढ़ का हड्डी है आरजेडी का, उसको मजबूत करने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि कल से तेजस्वी और ओसामा एक साथ दिखाई दे सकते हैं चुनावी मैदान में। आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में राय दीजिएगा। Bihar Ek Soch आप देख रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद।